नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे वृश्चिक लगन एवं वृश्चिक राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? बात करें अगस्त मास की तो इस मास का ग्रह गोचर आपके लिए कुछ खास रहने वाला है। इस मास आप भाग्य भरोसे नहीं बैठेंगे, कर्म करेंगे, कर्म प्रधान बनेंगे, भाग्य से आगे कर्म को रखेंगे। इस मास का ग्रह गोचर पदोन्नति, प्रगति तथा प्रयासों में सफलता का सूचक है। कार्य क्षेत्र में आपका रोब और रुतबा बढ़ेगा। सभी जन आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। उच्च अधिकारी वर्ग से मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। दोस्तों, जैसे जैसे मास व्यतीत होता जाएगा आपका यश, कीर्ति तथा प्रतिष्ठा चारों तरफ फैलती जाएगी। पिछले लंबे समय से कार्यक्षेत्र में बना हुआ तनाव एवं परेशानी का आलम अब दूर होता दिखाई देगा। आप अपनी लगन, मेहनत, प्रयासों और बौद्धिक योग्यता से कार्यक्षेत्र में सफलता एवं उन्नति के शिखर तक पहुंचेंगे। लाभ के नए द्वार विकसित होंगे। जन्म कुंडली में भी इस समय योग कारक दशा चल रही है और उच्च पदवी कारक सूर्य मजबूत स्थिति में है, तो इस माह आपको जीवन में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा। आपके प्रभाव में वृद्धि होगी, शत्रु प्रभावहीन हो जाएंगे। इस मास का ग्रह गोचर पूर्ण रूप से आपके पक्ष में है। दोस्तों, एक नजर डालें अगस्त मास में आपकी राशि पर बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति पर तो राशि स्वामी मंगल पूर्ण मास मित्र राशि में विराजमान होकर कर्म भाव पर गोचर करेगा तथा गुरुदेव के साथ दृष्टि संबंध बनाएगा। यह स्थिति आपको स्वास्थ्य के साथ सकारात्मकता प्रदान करेगी। शरीर निरोग रहेगा। कार्यक्षेत्र में आप जोश एवं ऊर्जा शक्ति युक्त रहेंगे। नेतृत्व क्षमता का विकास होगा। साहस पराक्रम कारक मंगल का कर्म भाव पर गोचर साहसपूर्ण एवं जोखिमपूर्ण कार्यों में रुचि पैदा करेगा तथा ऐसे कार्यों को आप बहुत ही सहजता से संपन्न करेंगे। मंगल के प्रभाव से आपके स्वभाव में क्रोध के भाव की अधिकता भी देखने को मिलेगी। कार्यक्षेत्र में आपका गुस्सैला स्वभाव चर्चा का केंद्र बनेगा। आपके नीचे कार्यरत कर्मी आपके प्रभाव से प्रभावित होंगे तथा डिसिप्लिन में रहेंगे।
आप दूसरों पर हुक्म चलाने और उनसे काम निकलवाने में माहिर होंगे। आप अपने कार्यों के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे। राशि स्वामी मंगल का कर्म भाव पर गोचर आपको आगे बढ़ने और कुछ नया करने के लिए प्रेरित करेगा। अपना पराक्रम दिखाने के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। साहसपूर्ण एवं जोखिमपूर्ण कार्य करने वाले दोस्तों के लिए मंगल का गोचर उत्तम साबित होगा। दोस्तों, अगस्त मास में तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन है तथा यह तीनों ही राशि परिवर्तन आपकी राशि के लिए अत्यंत ही शुभ एवं महत्वपूर्ण है। मास में सबसे पहले बुद्धि, वाणी एवं व्यापार कारक बुध का राशि परिवर्तन है। दोस्तों, 9 अगस्त तक ग्रहों की यथास्थिति बनी रहेगी। बुध भी 9 अगस्त तक भाग्यभाव पर गोचर करेगा। दोस्तों, आपकी राशि के लाभ भाव के स्वामी बुध का भाग्यभाव पर गोचर भाग्य के सहयोग से लाभ के अनुकूल अवसर पैदा करेगा। मित्र आपकी सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे तथा मित्रों के सहयोग से भाग्य वृद्धि के योग बनेंगे। बुध का कर्म भाव के स्वामी सूर्य के साथ युति योग बुध आदित्य योग का निर्माण कर रहा है। शुभ कर्मों का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा, परंतु सूर्य बुध पर शनि की वक्र दृष्टि के फलस्वरूप वह शुभ फल प्राप्त नहीं हो रहे हैं जो कि होने चाहिए। जैसे जैसे मास व्यतीत होता जाएगा, बुध एवं सूर्य के संबंध में परिस्थितियां बेहतर होती जाएंगी। 9 अगस्त को बुध राशि परिवर्तन कर शनि की वक्र दृष्टि से मुक्त होकर आगे बढ़ जाएंगे तथा कर्म भाव में प्रवेश कर जाएंगे। अब कर्म भाव पर तीन ग्रहों के युति योग से कर्म की स्थिति मजबूत होगी। कार्य क्षेत्र में साहस पराक्रम के साथ बुद्धि बल का भी पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। बुध का कर्म भाव पर गोचर अति उत्तम है। लाभ के नए द्वार विकसित होंगे। अब आप जोश के साथ साथ होश से भी काम लेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी बौद्धिक योग्यता का भरपूर लाभ मिलेगा। जहां पर मंगल का जोश काम नहीं आएगा, वहां पर आप बुद्धि की बुद्धिमत्ता से काम लेंगे तथा सफलता प्राप्त करेंगे। बुध पर ज्ञान कारक गुरु की दृष्टि के फलस्वरूप आपकी बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में अभूतपूर्व वृद्धि होगी। आपके ज्ञान की कोई सीमा नहीं रहेगी। बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े दोस्तों के लिए यह ग्रह गोचर विशेष लाभ एवं आय वृद्धि के अवसर लेकर आएगा। बाहुबल और बुद्धिबल से आप लाभ मार्ग प्रशस्त करेंगे। पिछले लंबे समय से महामारी के कारणवश हो चुके आर्थिक नुकसान की भरपाई के लिए लगातार प्रयासरत रहेंगे। ग्रहों के शुभ गोचर से अपने प्रयासों में सफल सिद्ध होंगे। ग्रह गोचर के अनुसार जन कल्याण के कार्य करने से भी पीछे नहीं हटेंगे। कर्म भाव पर गुरु की दृष्टि आपको शुभ कर्म करने की ओर प्रेरित करेगी।
आप ईमानदारी एवं निष्ठापूर्वक अपना कार्य करेंगे। शनि का गोचर भी आपको आत्मविश्वासी बना रहा है। आपका अपने प्रति विश्वास लगातार विजयी बनाएगा। गुरु एवं बुध का दृष्टि संबंध आपको मानसिक सुख शांति प्रदान करेगा। घर परिवार में कोई परेशानी थी तो अब वह परेशानी भी दूर होती दिखाई देगी। दोस्तों, कुल मिलाकर बुध का राशि परिवर्तन शुभता के साथ सुखों में भी वृद्धि कारक रहेगा। बुध 9 अगस्त से लेकर 26 अगस्त तक कर्म भाव पर ही गोचरस्थ रहेंगे। दोस्तों, बुध के बाद राशि परिवर्तन है लग्जरी लाइफ एवं भौतिक सुखों के कारक शुक्र का। 11 अगस्त तक शुक्र भी कर्म भाव पर गोचरस्थ रहेगा। इस अवधि में आपको लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर का कार्यक्षेत्र पर सहयोग प्राप्त होगा तथा यह सहयोग लाभप्रद रहेगा। कार्यक्षेत्र में आपको अपनी क्रिएटिविटी का भरपूर लाभ मिलेगा। आपकी क्रिएटिविटी से लोग प्रभावित होंगे तथा प्रशंसा करेंगे। आपकी राशि के लिए शुक्र सप्तम एवं द्वादश भाव के स्वामी भी हैं। कार्य व्यापार के संबंध में विदेश से तार जुड़ेंगे। कार्य क्षेत्र के संबंध में घर से दूर या विदेश यात्रा के योग बनेंगे। विदेश तक कार्य व्यापार के विस्तार करने के इच्छुक दोस्तों के लिए शुक्र का गोचर विशेष लाभप्रद रहेगा। उनकी इच्छा पूर्ति के अनुकूल अवसर पैदा होंगे। संतान और शिक्षा के संबंध में विदेश की इच्छा वाले दोस्तों के लिए भी यह समय उत्तम है। दोस्तों, 11 अगस्त को शुक्र राशि परिवर्तन कर एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे। एकादश भाव आय एवं लाभ से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण भाव है। शुक्र का इस भाव पर गोचर भौतिक सुखों में वृद्धि करेगा। एकादश भाव पर नीचतम शुक्र के शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। स्त्री पक्ष से मित्रता लाभप्रद रहेगी। जीवन साथी के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। आपकी राशि के लिए शुक्र व्यापार भाव के स्वामी भी हैं, इसलिए शुक्र का गोचर व्यापारी दोस्तों के लिए भी काफी लाभप्रद है। व्यापार से लाभ एवं आय वृद्धि की प्रबल संभावनाएं पैदा हो रही हैं। खासकर स्त्री संबंधित वस्तुओं का व्यापार करने वाले व्यापारी दोस्त विशेष लाभप्रद स्थिति में रहेंगे। दोस्तों, इस अवधि में नए मित्र बनेंगे, पुराने मित्र भी सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे। स्त्री मित्रों के माध्यम से लाभ के योग बनेंगे। शुक्र का लाभ भाव पर गोचर स्त्री संबंधित सुखों में वृद्धि करेगा। वाहन सुख में वृद्धि होगी। इस समय कोई नया कार्य व्यापार शुरू करना या पुराने व्यापार में नया निवेश करना लाभदायक रहेगा। कुल मिलाकर शुक्र का राशि परिवर्तन लाभ में वृद्धि करेगा। दोस्तों, शुक्र के बाद तीसरा राशि परिवर्तन है ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य का।
सूर्य का राशि परिवर्तन आपकी राशि के लिए गेम चेंजर का कार्य करेगा। सतारह अगस्त को सूर्य राशि परिवर्तन कर कर्म भाव अपने ही भाव में प्रवेश करेंगे तथा गुरु के साथ दृष्टि संबंध बनेगा। अब सूर्य के बल में वृद्धि से पिता और सरकार का सुख स्नेह प्राप्त होगा। सूर्य के पिछले गोचर में वक्री शनि की दृष्टि के फलस्वरूप पिता एवं सरकार के संबंध में परिस्थितियां प्रतिकूल बनी हुई थी। सूर्य अपना शुभ फल देने में असमर्थ था, परंतु अब सूर्य के संबंध में परिस्थितियां बेहतर होती दिखाई देंगी। पिताजी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य एवं स्वभाव में बेहतर परिवर्तन देखने को मिलेगा। खोया हुआ मान सम्मान पुनः प्राप्त होगा। दोस्तों, सतारह अगस्त के बाद मान सम्मान कारक सूर्य की मजबूत स्थिति से आपके मान सम्मान एवं प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। सरकारी उच्च अधिकारियों के साथ साथ समाज के महत्वपूर्ण एवं प्रभावशाली व्यक्तियों के साथ मेल जोल एवं मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। कार्य क्षेत्र में सब आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। सूर्य के कर्म भाव पर गोचर से यश, कीर्ति, पद एवं प्रतिष्ठा सब कुछ प्राप्त होगा। जन्म कुंडली में भी सूर्य की स्थिति शुभ है तो सोने पर सुहागे जैसा है। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो सतारह अगस्त के बाद का समय बेहद शुभ है। रोजगार की तलाश कर रहे दोस्तों को रोजगार के अनुकूल अवसर पैदा होंगे। कर्म भाव पर दो ऊर्जा कारक ग्रहों सूर्य एवं मंगल का युति योग आपको समाज के प्रभावशाली व्यक्तियों की श्रेणी में ला खड़ा करेगा। राजनीति से संबंधित दोस्तों को अगस्त मास का ग्रह गोचर महत्वपूर्ण पद दिलवा सकता है। दोस्तों, अगस्त मास के अंत में 26 अगस्त को लाभ भाव के स्वामी बुध एक बार फिर राशि परिवर्तन कर लाभ भाव अपने ही भाव में प्रवेश करेंगे। अब लाभ की स्थिति अत्यंत ही मजबूत बनेगी। लोक लग चुका व्यापार अनलॉक होगा। अकस्मात लाभ के योग बनेंगे। पैतृक संपत्ति संबंधी या ससुराल पक्ष के माध्यम से लाभ हो सकता है। निवेश के लिहाज से भी यह ग्रह गोचर अति उत्तम एवं लाभप्रद है। दोस्तों के माध्यम से लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। संतान सुख में वृद्धि होगी। दोस्तों, मास के अंत में कर्म एवं लाभ भाव की मजबूत स्थिति के साथ आप सितंबर मास में प्रवेश करेंगे। कुल मिलाकर अगस्त मास का ग्रह गोचर महत्वपूर्ण बदलाव के संकेत दे रहा है। आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।